हेला स्टुडेंट नमस्कार आम सीले कुनल कटारिया फाउंडर आफ केके कॉंगर सेक्डम नासिक और दोस्तो आपने गर प्रिवेस वीडियोज देखे होगे मेरे जिसमें मेरा एक जिकर चल रहा था कि 12 बोड की एक्जाम आफ लाइन हो नहीं ही चाहिए ठेके जो वीडियो अपोस भी फेस करना पड़ा थेके मतलब बोड एक्जाम क्यों नहीं होने चाहिए बच्चे क्यों चाहते हैं कि एक्जाम के लिए माइड से नहीं वह स्टेडी से भी प्रिपेड नहीं है माइड से प्रिपेर होना तो बहुत ज़रूरी है एक्जाम के लिए बहुत कम दिन बचे है बट अभी भी स्टेडी के पॉंट अफिर से प्रिपेर नहीं है क्योंकि कॉलेजेस उन्होंने अब तक सेलामस कंप्रिट नहीं किया है बहुत सारे स्टूडेंट्स नहीं बता है आपको क्या लगता है बात करने के लिए आपने तो बता दिया एक्जाम होना चाहिए लेकिन हमारा क्या कि अगर हमने दस में से अगर दो या तीन चाप्टर आप तक हुए है टीचिंग किये हैं हमारे क्लासेस में तो नहीं हो सकता में बट कॉलेजेस में अगर कहीं पर हुआ होगा तो उनका क्या तो दोस्तों आपके लिए एक गुड़ नियूज है गुड़ नियूज मतलब यह है कि आपको जो लिमिटेट टाइम में अनलिमिटेट में सारा स्टेडी करना है उसके लिए नया इनिशेटिव में लेके आया हो तो वह इनिशेटिव ऐसा है तो ट्वेल्थ बोर्ड अगर आप दे रहे हो और अगर आप कॉमर्स से विलॉंग करते हो तो आपके लिए एवरी डे एवरी डे रात को नव बजे एक वीडियो आएगा जिसमें पूरे चाप्टर का रिक्याप पूरे चाप्टर का कुई क्रिक्याप दिया जाएगा वो भी चाट फॉर्म में सो दोस्तों अगर आप वह अटेंड करते हो तो मार्क मैं वर् मतलब नहीं है अगर मैं आपको सिर्फ चाप्टर की रिवीजन दे रहा हूँ अगर आप एटी प्लस चाहते हो तो आप मैराथान का कोर्स बाय कर सकते हो जिसमें मैंने तीस दिन में पूरा सेलाबस रिवाइस किया है लेकिन अगर आप एक्सपेंस भी नहीं करना चाहते है कम टाइम में सिर्फ हमें पास होना है ऐसा तरा टार्गेट रखते हो 60-70 या उससे जादा तो डेफिनिटी आप एवरी डे वो लेक्चर गोत्रू कीजिए इन अगर आपको कुछ डाउट है तो फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया टेलिग्रम ग्रूप की लिंक है फिलाल आपका जो मॉराल एट जो डाउन हो जुका है वो उपर लाना है आपको बस पास कराना अच्छे मांग से यह इंटेंशन है सो दोस्तों डू यू स्टेडी रेगुलर्ली बाके सब भूल जाओ बस एक प्रिवाग में रखो कि आगे का वन एन हाफ मन जो है एकजा